देख अपने जीवन में एक जी सिखी हूँ जा अपन खेलते हैं तो याद अपन हारते हैं यापन जिलते हैं पर भाई याद आपन भागते हैं यह जोगे जाहिंद मेरे युटूब फैमली कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी अच्छे होंगे आपका एक बार फिर से स्वागत है लौकुस रेनिंग टिप्स पर दोस्तों आज मैं एक नए वीडियो के साथ आया हूं जो हडल के एकसरसाजियों से संबंदी था दोस्तों जैसे करते हैं स्पीड इंडूरेंस के लिए आप स्पीड वर्क करते हैं उसी प्रकार होता है रनिंग में हडल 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 दोस्तों आपके पूरे बाड़ी को स्पीड में लाती है इस्टेंथ में लाती है आपका पूरा बाड़ी स्टेंथ में आ जाता है उसके बाद स्पीड में के लिए इन्क्राइज होता है। आईए हम आपको हर्ड़ एकसरीज करें हैं। यह एक्सरीज जो अपकूर हुआ है यह वार्म-प किर से अच्छी इतल्साइज है। हो हमाधन पीठेक्ट्रे सीनस यह exercise आपकी frequency, आपकी speed और strength बढ़ाने की सबसे best exercise है, इससे अच्छे सकते हैं, जब आपके muscles में strength हा जाती है, तो आपकी speed आटोमयकी, यह है hurdle exercise, आपकी पूरी body को fit बनाने की बहुत अच्छी exercise है, जब आपका पैर भर जाता है, तो आप भते हैं, इससे आपकी थाय में बहु करेंगे, तो आपके थाई में ताकत आजाएगी, और इस exercise को ज़्यादा बढ़ करें, और आपके हाथ के भी increase हो रही है, strength बढ़ रही है, और आपके back के भी strength बढ़ रही है, exercise आपके all body, exercise आपके all body के लिए बहुत अच्छी है, इन exercise को कर रहे हैं, तो आप दोनों side से करें, अल्टरनेट, जब आप right से जाते हैं, तो next hurdle पे left से जाएं, इसलिए दोनों side से करनी अतियावस्यक होते हैं, तो इन ही सभीần है, हड़ल के exercise को करके national, international, state और district के player, अपने state में medal लगाते हैं, अपने Nasional में medal लगाते हैं, उसके बाद international में medal लगाते हैं, और इन सभी exercise को आप हफ्ते में दो दिन करें अगर आपका कोई बहाली है इधर बीच में 5-6 दिन के बीच में तो आप उस exercise को ना करें अगर आपका बहाली बीच जाता है तो आप अपना उन सभी exercise तो मिलते हैं अगले वीडियो में जहिन दोस्तों